तो अब ये देख लेते हैं कि जैसे जैसे हम अर्थ से ऊपर जाते हैं, जैसे जैसे हम ऊपर हाइट में ट्रैवल करते हैं तो ग्रेविटी में क्या फ़र्क पड़ता है, कि वो बढ़ती है घटती है या कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है। तो देखते हैं ज़रा इस चीज़ को। तो जैसे ही मैंने अर्थ बनाई है, इसका रेडियस आर माना है, ठीक है, उससे कुछ हाइट एच पर ग्रेविटी जी डैश है, हम मानते हैं कि ग्रेविटी जी डैश है। वैसे मैं आपको बता देता हूँ ग्रेविटी डिक्रीज होती है, कम होती है। तो जी डैश है और सरफेस पे जी है, और ये R plus H, R plus H को हमने क्या लिया है, स्मॉल आर। इतनी बात क्लियर है। तो जी is equals to होता है G M over R square. जिन लोगों को इसमें भी डाउट है कि कैसे आया, मैं आपको बता देता हूँ, ये ऐसे आता है, एम जी को हम इक्वल रखते हैं इसके G M M over R square के, यहाँ पे एम से एम कैंसिल हो जाता है और स्मॉल जी इक्वल आता है G mass of earth upon R square, radius of earth के स्क्वायर के, ठीक है, इस तरीके से आता है। अब हम निकालना चाहते हैं किस हाइट पे, एच हाइट पे हम ग्रेविटी निकालना चाहते हैं, तो जी डैश is equals to होगा G M over small R square, not capital R square but small R square, और वो उसके small R square R plus H के होल स्क्वायर के इक्वल है। इसमें से अगर मैं आर स्क्वायर कॉमन ले लेता हूँ, ठीक है, तो बनेगा ये, और G M over R square, capital R square क्या है, जी, तो मैंने जी यहाँ पे लिख दिया है। तो फाइनल फॉर्मूला हमारा बन के आता है ये, फाइनल फॉर्मूला हमारा बन के आता है ये G dash equals to G upon one plus H by R whole square. तो अब आप देख सकते हैं वेरिएशन देखना ध्यान से, जैसे जैसे एच बढ़ेगा, यानी कि जैसे जैसे हम अर्थ की सरफेस से ऊपर प्रोसीड करेंगे, हाइट में ऊपर जाएँगे, जैसे जैसे एच बढ़ेगा वैसे वैसे ये जो एच बाय आर है, एच बाय आर ये बढ़ेगा, एच बाय आर बढ़ा तो ये जो डिनोमिनेटर वाली वैल्यू है ये भी इंक्रीज करने लगेगी, ये भी बढ़ने लगेगी, ये बढ़ने लगेगी, यानी कि जी डैश या कम होना शुरू हो जाएगा, यानी कि ग्रेविटी हाइट पर कम होने लगेगी। अब आप मैं इस हाइट, अब आप कह रहे हो कि हम तो जी को कांस्टेंट मान के चलते हैं, कांस्टेंट मान के चलते हो आप हाइट लेते हो 100 मीटर, 200 मीटर, 400 मीटर, जो न्यूमेरिकल से आप सॉल्व करते हो जी की वैल्यू आप कांस्टेंट मानते हो 10 मीटर पर सेकंड स्क्वायर या 9.8, वो तब लेते हो जब आप 100 मीटर 200 मीटर ट्रैवल कर रहे होते हो। मैं बात कर रहा हूँ 1400 किलोमीटर, 2 किलोमीटर, सॉरी 2000 किलोमीटर, इतनी हाइट पर अगर आप जाते हो तो वहां पर ग्रेविटी चेंज होती है, बदलती है, ठीक है। तो इतनी हाइट पे मैं बात कर रहा हूँ, तो आप इस फॉर्मूले से देख सकते हैं। अब हम देखने वाले हैं जैसे जैसे हम अर्थ की डेप्थ में या फिर गहराई में उतरेंगे तो ग्रेविटी में क्या चेंजेस आते हैं, ग्रेविटी में क्या बदलाव आता है। तो अगर मैंने ये अर्थ बनाई है जिसकी रेडियस है कैपिटल आर और मास है कैपिटल एम, इसके कारण देखते हैं ग्रेविटी में क्या चेंज आता है। अब देखिए, लेट सपोज मैं कुछ डेप्थ डी डेप्थ नीचे उतरा, ठीक है, लेट सपोज ये जो पॉइंट आप पी देख रहे हैं ना, इस पॉइंट पी पर आके पहुंच गया मैं, उतरा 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 पॉइंट पी पर आके पहुंच गया। और यहाँ पे लेट सपोज स्मॉल एम मेरा मास है, small M is the mass of Ishan, ठीक है, और सेंटर से, कोर से मैं R distance, small R distance दूर हूँ।
इतनी बात क्लियर है? तो अगर आपको शेल थ्योरम याद हो, शेल थ्योरम का सेकंड पॉइंट ये कहता था कि एक हॉलो स्फेरिकल शेल के अंदर, एक हॉलो स्फेरिकल शेल के अंदर जो ग्रेविटेशनल फील्ड होती है या ग्रेविटेशनल फोर्स होता है वो जीरो होता है। ये बात सही है। तो अर्थ जो है वो तो सॉलिड है, अर्थ जो है वो तो सॉलिड है। अगर आप देखें मैं पॉइंट पी पर हूं, पॉइंट पी पर, तो अगर मैं पॉइंट पी पर हूं तो इस बाहर, बाहरी इसके कारण, बाहरी शेल के कारण पॉइंट पी पर ग्रेविटेशनल इंटेंसिटी कितनी होगी? जीरो होगी, क्योंकि मैं इसके अंदर खड़ा हूं, मैं इस शेल के अंदर खड़ा हूं, यहां पे खड़ा हूं इस पॉइंट पी पर, मतलब इसके शेल के बहुत नजदीक लेकिन इसके ऊपर, तो ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी या ग्रेविटेशनल फोर्स जीरो होगा due to this shaded part. ठीक है, इसके कारण कोई ग्रेविटी नहीं होगी। ग्रेविटी होगी तो सिर्फ इस अंदर वाले पार्ट के कारण, ये भरा हुआ पार्ट है, अर्थ इज, ठीक है, अंदर से भरी हुई है, तो ग्रेविटी होगी इस अंदर वाले पार्ट के कारण। इतनी बात क्लियर है? अंदर वाला पार्ट। तो मेरे को बस इस अंदर वाले पार्ट का मास निकालना है जो कि है एम डैश। ये जो अनशेडेड पार्ट देख रहे हो सिर्फ इसके कारण ग्रेविटी होगी, तो एम डैश में निकालता हूं। भाई अगर इतने वॉल्यूम का मास कैपिटल एम है, four upon three pi capital R cube, इतने वॉल्यूम का मास कैपिटल एम है, तो four upon three pi small R cube, यानी कि ये स्मॉल are इसका रेडियस है छोटे वाले उसका, तो इसका मास कितना होगा? सिंपली यूनिटरी मेथड से आप निकाल सकते हो, ये वन यूनिट का मास है और ये इसका मास है, तो M R small cube upon capital R cube, तो ये आ गया है इसका मास, ठीक है, एम डैश अंदर वाले पार्ट का मास। तो अब मैंने मास निकाल लिया है, अब मेरे को बस ग्रेविटेशनल फोर्स में वैल्यू पुट करनी है। आपको पता है क्या होता है, G is equals to G M R square, बस इसमें मेरे को एम डैश की वैल्यू सब्स्टिट्यूट कर देनी है और मेरा आंसर आ जाएगा। अब आप देख सकते हैं कि एम डैश तो हमने कैलकुलेट कर लिया है। ये जो ग्रेविटी का फॉर्मूला होता है G M over R square, ठीक है, इसमें हम एम डैश रखते हैं। एम डैश है ये डैश्ड पोर्शन, इसका मास, तो वो है M small R cube upon capital R cube. तो हमारा जो ग्रेविटी आता है पॉइंट पी पर वो इतना आता है G capital M R over R cube. ये है पॉइंट पी पर ग्रेविटी। तो आप देख सकते हैं gravity is directly proportional to R. जैसे जैसे आर की वैल्यू बढ़ेगी वैसे वैसे ग्रेविटी भी बढ़ेगी, यानी सेंटर से हम हाइट पर जाते जाएँगे जाते जाएँगे जाते जाएँगे तो ऑब्वियसली जो जी डैश की वैल्यू है वो बढ़ने लगेगी। क्यों बढ़ने लगेगी? क्योंकि आप देख सकते हैं, आप देख सकते हैं कि अगर मैं और कम गहराई पे हूं तो भाई ज्यादा मास आ रहा है ना, ज़्यादा मास आ रहा है तो ज़्यादा मास आएगा तो ग्रेविटेशनल फोर्स बढ़ेगा ही। तो अब हम देखने वाले हैं कि अगर हम, ये तो मैंने सेंटर से ली थी, अब देखते हैं डेप्थ के। अब देखते हैं कि अगर मैं ऊपर से नीचे जा रहा हूँ, अभी तक अब हमने देखा था कि सेंटर से अगर हम जा रहे हैं डेप्थ, ठीक है, सेंटर से, अब ऊपर से नीचे चलते हैं। Gravity at depth from centre if measured from centre, यानी कि अगर हम सेंटर ओ से ऊपर की तरफ चलें तो पॉइंट पी पर, पॉइंट पी क्या है, आर डिस्टेंस ऊंचाई पर, आर डिस्टेंस ऊंचाई पर, यहाँ पर, यहाँ पर ग्रेविटी कितनी आती है, capital G capital M R over small capital R cube, इतनी आती है, ठीक है। तो जी डैश ये आ गया था हमारा, G capital M over R square क्या बन रहा है हमारा, क्या होता है, जी होता है, तो जी मैंने यहाँ लिख दिया है। और आप देख सकते हैं small R plus small D is equal to है रेडियस ऑफ अर्थ के, तो वही मैंने यहाँ पे लिखा है। इसको आप फर्दर सॉल्व करोगे, थोड़ा सिंप्लीफाई करोगे तो ये आएगा G one minus small D upon capital R, ठीक है। तो ये फॉर्मूला है जब हम ऊंचाई से यानी कि सरफेस से, फ्रॉम सरफेस से नीचे की ओर चलते हैं, नीचे की ओर, तो ग्रेविटी जी डैश क्या होती है, one minus D by R, G one minus D by R. मैं आपको पहले ही बता दूं कि जो अर्थ की शेप है वो ऑलमोस्ट स्फेरिकल है, एग्जैक्टली स्फेरिकल नहीं है। अगर मैं बात करूं रेडियस ऑफ इक्वेटर की, ये मेरा इक्वेटर और ये है पोल वाली एक्सिस, ठीक है, इनकी रेडियस में अप्रॉक्सीमेटली अगर मैं ऐसे रेडियस लूँ और ऐसे लूँ, 21 किलोमीटर का अंतर है। ऑल दो 21 किलोमीटर का अंतर इतना बड़ा नहीं है, लेकिन क्योंकि भाई अर्थ की जो रेडियस है वो एवरेज वैल्यू 6400 किलोमीटर है, तो उसमें से 21 किलोमीटर इतना मायने नहीं रखता, लेकिन फिर भी, फिर भी 21 किलोमीटर का अंतर तो है, है ना। तो यहाँ पर रेडियस अलग है और यहाँ पर रेडियस अलग है, तो यहाँ पे वेरिएशन है किसका, शेप का। शेप का वेरिएशन होने के कारण जो ग्रेविटी है वो भी बदलेगी। देखो कैसे, ग्रेविटी ऑन इक्वेटर, अगर मैं यहाँ पर, यहाँ पर हूँ तो यहाँ पर क्या होगा, G M over R, radius of earth का स्क्वायर, ये होगी जी। ऐसी ग्रेविटेशन, ग्रेविटी ऑन पोल क्या होगी, G M over radius of pole का स्क्वायर। इतनी बात क्लियर है। अब आप जानते हैं कि रेडियस ऑफ इक्वेटर बड़ी है रेडियस ऑफ पोल से, रेडियस ऑफ अर्थ बड़ी है रेडियस ऑफ पोल से, ये इससे बड़ी है। तो अगर आर ई बड़ा है, आर ई बड़ा होगा तो जी ई कम होगा। इतनी बात क्लियर है, क्योंकि इन्वर्सली प्रोपोर्शनल है। इन्वर्स मतलब एक चीज घटेगी तो दूसरी चीज बढ़ेगी। तो क्योंकि आर ई आर पी से बड़ा है तो gravity on pole will be greater than gravity on equator. आपको लग रहा है यार मेरा वजन बहुत ही कम है, हैं मैं बहुत ही दुबला पतला हूँ, जैसे वो ऐड में करते हैं ना, मैं बहुत ही दुबला पतला हूँ, क्या करूँ, मुझे कुछ दवाई दे दीजिए, कुछ मेडिसिन दे दीजिए। आपको कुछ नहीं करना, कोई मेडिसिन नहीं लेनी, आप पोल पे जाके रहना शुरू कर दीजिए, क्योंकि वहाँ पे जो रेडियस है वो कम है। अब रेडियस कम है, इसका सारा मास हम सेंटर पर कॉन्सेंट्रेटेड मान सकते हैं, तो भाई डिस्टेंस कम हो गई, डिस्टेंस कम हो गई यानी कि ग्रेविटी ज़्यादा होगी और आपका वेट ज़्यादा होगा। तो अभी तक हमने ये देखा है वेरिएशन क्या आता है ग्रेविटी में ड्यू टू हाइट, जब हम अर्थ की सरफेस से ऊपर जाते हैं, जब हम अर्थ की सरफेस के नीचे जाते हैं, ठीक है, और वेरिएशन ड्यू टू शेप, क्योंकि अर्थ की शेप, अ, एक्चुअली स्फेरिकल नहीं होती, इलेप्टिकल होती है, तो इक्वेटर पे और पोल पे अलग-अलग ग्रेविटी होती है। ये तीन केस हमने देखे थे, आज हम चौथा केस डिस्कस करने वाले हैं। चौथा केस क्या है? Variation in gravity due to rotation. Earth के घूमने से, आप देखिए कितनी हैरान करने वाली बात है कि अर्थ के घूमने से भी ग्रेविटी में चेंज आ रहा है, ठीक है। तो इक्वेटर पे अलग होती है ग्रेविटी और पोल पर अलग, अलग होती है gravity due to earth's rotation. देखते हैं अर्थ के रोटेशन से ऐसा क्या फर्क पड़ रहा है। देखिए यहाँ पे मैंने अर्थ बनाई है जिसकी रेडियस है आर, कैपिटल आर, और ये ओमेगा, ओमेगा एंगुलर वेलोसिटी से घूम रही है। यहाँ पे मैंने एक स्मॉल मास एम लिया है, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं अपना वेट कंसिडर कर लूँ कि मैं यहाँ पे खड़ा हूँ और मेरा वेट कहाँ पे लगेगा, अर्थ के सेंटर की तरफ लगेगा। अर्थ के सेंटर की तरफ मैंने वेट बना दिया एम जी, ठीक है, और नॉर्मल कॉन्टैक्ट फोर्स बाहर को लगेगा। आपको लग रहा होगा कि भाई एम जी नीचे लगना चाहिए, अरे नीचे नहीं लगेगा भाई, अर्थ के सेंटर की तरफ लगता है, अर्थ के कोर की तरफ, ठीक है, और नॉर्मल कॉन्टैक्ट बाहर को। तो ये हो, ये हो गया बेसिक सा डायग्राम। अब हम इक्वेशन लगाते हैं न्यूटन्स की, तो देखते हैं कि भाई नेट, नेट फोर्स इस पार्टिकल पे कितना लग रहा है, एम जी माइनस एन। मेरा वेट अंदर की तरफ, नॉर्मल कॉन्टैक्ट बाहर को, तो net force weight minus normal contact force is equal to M R omega square. M R omega square क्या है? सेंट्रीपिटल फोर्स, क्योंकि जो नेट फोर्स है ये ही इसको सेंट्रीपिटल दे रहा है घूमने के लिए। ये जो पार्टिकल रखा है ना यहाँ पे, या फिर मैं खड़ा हूँ यहाँ पर, ये मैं तभी खड़ा हो पा रहा हूँ और तभी इसके चक्कर, अर्थ के चक्कर लगा पा रहा हूँ क्योंकि मुझे नेट सेंट्रीपिटल फोर्स मिल रहा है, और वो नेट सेंट्रीपिटल फोर्स कितना है, वो इतना है। इतनी बात क्लियर है? थोड़ा सा रीअरेंज करेंगे तो ये आएगा, और यहाँ पे हम नॉर्मल कॉन्टैक्ट को क्या लिखेंगे, एम जी डैश। मैंने कहा है कि यहाँ पे जो पॉइंट है, ये वाला जो पॉइंट है, यहाँ पे ग्रेविटी अलग है, इक्वेटर पे ग्रेविटी डिफरेंट है, तो वो मैंने ग्रेविटी लिख दी है जी डैश, ठीक है। और वेट कितना होगा मेरा इक्वेटर पे, एम जी डैश। तो एम से एम कैंसिल हो गया, gravity I G dash equal to G minus R omega square. आप देखिए कि यहाँ पे एक क्वांटिटी माइनस हो रही है, ग्रेविटी में से क्वांटिटी माइनस हो रही है R omega square, which means कि ग्रेविटी इक्वेटर पर पोल से कुछ कम होगी और कुछ डिक्रीज हो जाएगी ग्रेविटी, ठीक है। तो हम बोल सकते हैं कि हमारा वेट, अ, इक्वेटर पे कम होता है और पोल पे ज़्यादा होता है। अगर मैं यहाँ पे खड़ा हूँ पोल पे, तो जो पॉइंट एक्सिस ऑफ रोटेशन पे लाई करता है ना, उस पे सेंट्रीपिटल फोर्स नहीं लगेगा, क्योंकि रेडियस ही नहीं है। घूमने के लिए, सर्कुलर मोशन में घूमने के लिए रेडियस ही नहीं है, तो यहाँ पे तो कोई फोर्स लगेगा ही नहीं सेंट्रीपिटल, तो यहाँ पे इक्वेटर पे लगेगा। तो लेकिन अब सोचने वाली बात यह है, ये तो अभी इक्वेटर पे हमने देख लिया, अगर ये इक्वेटर पे ना लाई करके किसी और पॉइंट पर लाई करता, अगर मैं यहाँ पे ना खड़ा होता इक्वेटर पे, किसी और पॉइंट पे ट्रॉपिक ऑफ कैंसर या ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉन, वहाँ पे कहीं पे खड़ा होता, तो आप मेरे को ये बताइए मेरी ग्रेविटी में कितनी गिरावट आती, कितना चेंज आता। अब वही देखते हैं। तक तो हमने स्पेशल केस देखा था कि अगर पार्टिकल इक्वेटर पे है तो क्या जी, जी की वैल्यू होगी, और अगर पोल पे है तो ग्रेविटी में क्या चेंज आएगा। अगर किसी रैंडम पॉइंट पे है जिसका लैटिट्यूड एंगल लैम्डा है, जिसका लैटिट्यूड एंगल लैम्डा है, लेट सपोज पॉइंट पी, तो वहाँ पे ग्रेविटी जी डैश की वैल्यू क्या होगी। तो through some derivations G dash की वैल्यू आती है G minus R omega square cos square lambda. ठीक है, अब यहाँ पे हम स्पेशल केस इससे ही बना सकते हैं, इक्वेटर वाला भी और पोल वाला भी। बस यहाँ पे लैम्डा की वैल्यू हमें सब्स्टिट्यूट करनी है, तो लैम्डा की वैल्यू यहाँ पे मैं जीरो रख रहा हूँ, जीरो रखता हूँ तो कॉस लैम्डा वन बनता है, तो जी हमारा वही आ जाता है G equal to G minus R omega square. और पोल पे अगर मैं वैल्यू सब्स्टिट्यूट करता हूँ नाइन्टी डिग्री, कॉस नाइन्टी क्या होता है जीरो, तो कॉस लैम्डा जीरो हो जाएगा, तो G dash equal to G, यानी कि पोल पर जितनी ग्रेविटी जी डैश पर है, पोल यानी यहाँ, ठीक है, तो G dash will be equal to G, that is no effect. जितनी पहले ग्रेविटी थी ड्यू टू रोटेशन, और रोटेशन के बाद भी उतनी ही ग्रेविटी रहती है पोल पे। तो ये स्पेशल केस थे, आती है यहाँ से, ये, ये है formula G equal G dash equal to G minus R omega square cos square lambda.